फ्रेंड्स, Subscribe कीजिए WifiStudy चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट एग्जाम वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। Hello friends, welcome to wifistudy.com, changing the way of learning presents previous year GK paper analysis. So friends, इस वीडियो के अंदर मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं जीके का प्रीवियस ईयर का पेपर, जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को पता है कि अभी पेपर आने वाला है आपका, और कुछ भी नया पढ़ने से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि जो प्रीवियस ईयर के पेपर है उनको सॉल्व कर लिया जाए, उनके बारे में समझ लिया जाए, क्योंकि किसी भी पेपर में 20 से 25% जो जीके के क्वेश्चंस आते हैं वो प्रीवियस ईयर से ही मोल्ड होके आते हैं। तो इसीलिए आपको प्रीवियस ईयर के जितने भी पेपर्स हैं वो डिस्कस करना, उनके बारे में आसपास की इन्फॉर्मेशन लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और वही मैं इस वीडियो में मैं करने जा रहा हूँ और उम्मीद है इससे आपको आने वाले पेपर के अंदर बहुत फ़ायदा मिलेगा। इस वाले वीडियो के अंदर मैं दो हज़ार सोलह का, 2016 का 27 अगस्त को जो शिफ्ट 1 में पेपर हुआ था वो डिस्कस करने वाला हूँ जीके का, ठीक है। तो उम्मीद है ये आपको इस वीडियो से काफ़ी हेल्प मिलने वाली है। पहला क्वेश्चन देखते हैं, trickle down theory ignores the impact of economic growth on. जो ट्रिकल डाउन थ्योरी है, ठीक है, वो इग्नोर करती है इंपैक्ट सोसाइटी के अंदर, इकोनॉमिक ग्रोथ के अंदर, किसका? आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए थे, इन्वेस्टमेंट, सेविंग, इनकम डिस्ट्रीब्यूशन या फिर क्या कंजप्शन, ठीक है। तो ये चार चीजें आपके सामने ऑप्शन दिए गए थे। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आपके लिए ये समझना जरूरी है कि जो ट्रिकल डाउन थ्योरी है ये है क्या। तो देखिए ट्रिकल डाउन थ्योरी क्या कहती है, तो ये थ्योरी क्या बात करती है, ये बात करती है इनकम के बारे में और कैपिटल गेन के बारे में, ठीक है। कैपिटल गेन किसमें, टैक्स के लेकर। तो इस थ्योरी का क्या कहना है कि जब भी जो बड़े बिजनेसमैन है, ओके, इन्वेस्टर है, एंटरप्रेन्योर है, इन लोगों का जब डेवलपमेंट होगा तब क्या होगा, सोसाइटी का भी इकोनॉमिक ग्रोथ होगी। ये इस थ्योरी के अंदर कहा जाता है, ठीक है। यानी कि बड़े बिजनेसमैन का अगर इन्वेस्ट, अगर इनका फायदा होगा, इनको टैक्स में छूट मिलेगी, बाकी चीज़ों में छूट मिलेगी, तो क्या होगा, ये लोग ग्रो करेंगे तो सोसाइटी भी ग्रो करेगी। ये इस थ्योरी का कहना है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए इन्वेस्टमेंट की बात करी गई है, यहाँ पे सेविंग्स की बात करी गई है, यहाँ पे कंजप्शन की बात करी गई है। जो नहीं करी गई है, इग्नोर करा है जो, वो इनकम डिस्ट्रीब्यूशन को लेकर किया है। तो आपका जो यहाँ पे सही आंसर होता है वो सी, ठीक है। ट्रिकल डाउन थ्योरी इग्नोर करती है इंपैक्ट किसका, इनकम डिस्ट्रीब्यूशन का। नेक्स्ट क्वेश्चन कैग के बारे में था। जो कैग है, सीएजी यानी कि comptroller and auditor general of India does not audit and the receipts and expenditure of. तो यानी कि जो कैग बॉडी है, सीएजी जो कि इंडिपेंडेंट बॉडी है, ये किसकी ऑडिट नहीं करती है रिसिप्ट और एक्सपेंडिचर, सेंट्रल गवर्नमेंट की, लोकल बॉडीज, स्टेट गवर्नमेंट या फिर गवर्नमेंट कंपनीज, ठीक है। ये आपके पास में ऑप्शन थे। यहाँ पे आपके पास में जो सही ऑप्शन है वो जो है लोकल बॉडीज। कॉम्प्ट्रोलर जो कैग है वो लोकल बॉडीज का ऑडिट नहीं करती है, ठीक है। देखिए सबसे पहले इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो कैग के बारे में जरूरी है, कौन से पार्ट के अंदर मेंशन है इसके बारे में, पार्ट फिफ्थ में मेंशन है, ठीक है। आर्टिकल कौन सा है कैग को लेके, आर्टिकल 148 है।
ओके, और कॉन्स्टिट्यूशन से इसको पावर मिली हुई है कि ये ऑडिट कर सकता है receipt expenditure government of India के, स्टेट गवर्नमेंट के जो बॉडीज है, अथॉरिटीज़ है जिसको गवर्नमेंट फाइनेंस करती है उनको, ठीक है। साथ में क्या क्या एक्सटर्नल ऑडिटर भी है, जो गवर्नमेंट ओन कॉर्पोरेशन होती है जहाँ पे 51% ज़्यादा स्टेक होता है गवर्नमेंट का, वहाँ पे भी ये ऑडिट कर सकती है, ठीक है। और इसकी जो रिपोर्ट है वो किसको देते हैं? प्रेसिडेंट को देते हैं। प्रेसिडेंट क्या किसको देगा? प्रेसिडेंट को देगा अपनी रिपोर्ट बना के। जैसे कि कॉमनवेल्थ घोटाला हुआ तो कॉमनवेल्थ घोटाले की जो रिपोर्ट है वो प्रेसिडेंट को दी, प्रेसिडेंट ने पार्लियामेंट को दी, पार्लियामेंट किसको देगी? पीएसी को देगी, ओके, पब्लिक अकाउंट कमेटी को देगी, और फिर वो क्या करेगी, इसको इसके ऊपर डिस्कशन करेगी। इसका जो हेड होता है वो लीडर, अपोजिशन का जो लीडर है वो होता है, इसका जो हेड है वो लीडर ऑफ अपोजिशन होता है, ठीक है। तो यहाँ पे पहुंचेगी, उसके बाद में उसके ऊपर डिस्कशन होगा। तो यहाँ पे ये चीज़ देखना ज़रूरी है। और क्या एक बहुत ही बड़ी बॉडी है, वन फोर्टी, वन फोर्टी एट से 151 तक वैसे मेंशन है इसके आर्टिकल के अंदर, तो कुछ भी ऑप्शन आता है तो आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और अगर अपन टेबल ऑफ प्रेसिडेंस की बात करें तो नाइन्थ रैंक के ऊपर आते हैं। ये किसके इक्विवेलेंट है? जो जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट के, उनके इक्विवेलेंट है कैग टेबल ऑफ प्रेसिडेंस के अंदर, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। ये सभी इन्फॉर्मेशन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। करंट कैग कौन है ये भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, शशिकांत शर्मा। ये कौन है? करंट है कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। 2013 में अपॉइंट करे गए थे और वो ट्वेल्थ कैग थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, in which year did the Kakori conspiracy case take place. तो काकोरी के बारे में पूछा गया था, षड्यंत्र कब रचा गया था, 25, 24, 26 या 27, ये आपके चार ऑप्शन थे। और यहाँ पे आपका जो सही ऑप्शन था वो था 1925, ठीक है। काकोरी केस क्या था? ट्रेन की रॉबरी थी जो कि काकोरी के अंदर किया गया था। काकोरी है कहाँ पे? लखनऊ के अंदर है। सबसे पहले तो लखनऊ के पास में है। 9 अगस्त 1925 को ये करा गया था, जब इंडियन इंडिपेंडेंस मूवमेंट चल रहा था इंडियन ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट, ठीक है। किसने किया था? एच आर ए ने किया था, हिंदुस्तान रिपब्लिकन आर्मी। किसके द्वारा किया गया था? राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाक उल्ला खान, ठीक है। ये इनके इंपॉर्टेंट लीडर्स थे, राम प्रसाद बिस्मिल और अशफाक उल्ला खान, ये इंपॉर्टेंट लीडर्स थे जो कि इन्होंने इसको ऑर्गेनाइज करवाया था मूवमेंट को। यही पार्टी एच आर ए बाद में बन के क्या बनी? ये बाद में बनी Hindustan socialist republican army, H S R A, ठीक है। यानी कि बाद में यही एच आर ए बन के हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी बनी, जिसको बाद में भगत सिंह ने ज्वाइन किया, ओके। और ये कई सारे इनके मूवमेंट थे, इनको पैसों की ज़रूरत थी, वेपन्स खरीदने थे, इसीलिए इन्होंने काकोरी कॉन्स्पिरेसी केस किया, जिसके बाद में काफ़ी लोग इसमें एग्जीक्यूट भी किए गए और काफ़ी लोगों को फांसी भी हुई, केस भी चले, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The Taj Mahal is called a dream in marble, which monument is called a dream in stone. तो देखिए ताजमहल को सभी को पता है कि ताजमहल को अपन कहते हैं ड्रीम इन मार्बल, मार्बल से बनाया गया है। मकराना राजस्थान से मार्बल लेके गए थे इस ताजमहल को बनाने के लिए। और ड्रीम इन स्टोन जो मॉन्यूमेंट है ये किसको कहा जाता है, ये आपका सवाल है। तो यहाँ पे जो सही आंसर था वो था पंचमहल, ठीक है। कहाँ पर है? फतेहपुर सीकरी के अंदर है।
ठीक है, फतेहपुर सीकरी। फतेहपुर सीकरी कहाँ पर है? यूपी के अंदर है। ठीक है, जितने भी आपके मॉन्यूमेंट्स है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने एक अलग से वीडियो बना रखा है Static GK का, मॉन्यूमेंट्स, टेम्पल्स, तो उम्मीद है आप सभी वो वापस से एक बार देखेंगे और रिवाइज करेंगे। ठीक है, वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन इसमें से आता ही आता है। ठीक, गारंटी उसमें से आपको एक या दो क्वेश्चन देखने को मिलेंगे पेपर के अंदर। और इसका एक दूसरा नाम भी है पंचमहल का, उसको कहते हैं बंदगीर। ठीक है, विंड कैचर, ठीक, तो ये भी इसका नाम है जो कि आपको ध्यान रखना है। ओके, तो ये दो चीज़ इंपॉर्टेंट है और आपका जो आंसर है वो है B, Panch Mahal. Next question, sex ratio in India is measured as. तो भारत में जो सेक्स रेशियो है वो किस चीज़ के ऊपर मेजर किया जाता है? ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, बहुत ही ईजी सा सवाल है, वैसे इसमें कुछ ज़्यादा था नहीं। ठीक है, तो यहाँ पे number of females per thousand males, ठीक है, सिंपल सा आपका यहाँ पे जवाब था और मुझे लगता है ये किसी ने गलती करी होगी इस क्वेश्चन के अंदर एटलीस्ट। ठीक है, number of females per thousand males, ये आपका आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, companion cells are unique to. तो कंपेनियन सेल्स है वो यूनिक किसके अंदर होते हैं? ठीक है, कंपेनियन सेल के बारे में पूछा गया है। तो देखिए यहाँ पे आपके सामने चार ऑप्शन है, बायोफाइट्स दिया गया, ओके, टेरिडोफाइट्स दिया गया, एंजियोस्पर्म दिया गया, जिनोस्पर्म दिया गया। तो सबसे पहले तो ये समझिए कि प्लांट, कई सारे ऐसे प्लांट के पार्ट्स होते हैं, ठीक है, जो कि खुद को ग्रो नहीं कर पाते, तो वहां पे दो चीज़ें उनको हेल्प करती है। एक तो फाइलम बहुत हेल्प करता है, ठीक है, फाइलम के अंदर ही कंपेनियन सेल्स होते हैं जो कि मदद करते हैं उस एरिया में फूड को, न्यूट्रिशन को पहुंचाने में जहां पे वो नहीं पहुंच पाता है, जहां पे वो खुद ग्रो नहीं कर पाता है, जहां पे क्लोरोफिल नहीं होता है। ठीक है, जो वस्कुलर टिश्यू होता है उसके दो मेन पार्ट्स होते हैं जो कि अपन पढ़ते हैं वैसे प्लांट के अंदर। एक तो अपन जाइलम के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है, और दूसरा फाइलम के बारे में पढ़ते हैं। जाइलम क्या हेल्प करेगा? वाटर को ले जाने के लिए, ठीक है, वाटर के अंदर हेल्प करेगा, पानी को वाटर मिलना, न्यूट्रिशन मिलना। और जाइलम क्या हेल्प करेगा? वाटर के लिए तो ये आएगा और न्यूट्रिशन के लिए ये आएगा। ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। जो शुगर करना, ट्रांसपोर्ट, साथ में और भी न्यूट्रिशन करना, ठीक है, और भी कई सारे न्यूट्रिशन ये भी करता है और ये तो करता ही करता है, ये भी करता है, दोनों ही आपको ध्यान रखना है। ठीक है, तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे कंपेनियन सेल देखिए, पैरेन्काइमा सेल्स होते हैं। ठीक है, जो कंपेनियन सेल्स है ये क्या है, एक टाइप है पैरेन्काइमा सेल्स के। और पैरेन्काइमा सेल्स क्या होते हैं, ग्राउंड टिश्यू जो होता है प्लांट का उसका पार्ट्स होते हैं। ठीक है, सेल वॉल्स के काफ़ी टाइनी होते हैं और बाकी सेल वॉल के अगर कंपेयर में देखा जाए तो ओके। और यहाँ पे फ्रेंड्स जो सही आंसर है वो एंजियोस्पर्म्स होगा, क्योंकि एंजियोस्पर्म्स के अंदर थोड़ा सा जो डिफरेंस है वो ये है एंजियोस्पर्म्स में कि देखिए एंजियोस्पर्म्स के अंदर ही दो चीज़ें मिलती हैं, यानी कि एक सीव ट्यूब्स होती है जिसके थ्रू चीज़ें ट्रांसपोर्ट होती है, और साथ में जो मैंने आपको बताया कंपेनियन सेल्स, ये दोनों चीज़ें मिलती हैं एंजियोस्पर्म्स के अंदर। ओके, ठीक है, तो सिर्फ एंजियोस्पर्म्स ही जिसमें दोनों फाइलम के अंदर फाउंड होती है, अदरवाइज सब क्या होती है, नियरेस्ट होती है सब, यानी कि आसपास होती है उसके। ठीक है, यानी कि बाकी सब में तो आसपास होगी, पैरेलल होगी, लेकिन इसके अंदर फाइलम के अंदर ही दोनों चीज़ें होगी एंजियोस्पर्म्स के अंदर। और एंजियोस्पर्म्स होते कौन से हैं वैसे बेसिकली, ये फ्लावरिंग प्लांट्स होते हैं जिनके अंदर फ्लावर उगता है। ओके, फ्लावरिंग प्लांट्स होते हैं ये, ये चीज़ भी इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है। मेजर ग्रुप है जो कि एक्सटेंड करते हैं अपने सीड प्लांट्स। ओके, और सबसे डाइवर्स ग्रुप है प्लांट ग्रुप का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which one of the following is a insulator. तो इंसुलेटर कौन सा था इन चारों में से? बहुत ही आसान सा सवाल है। देखिए कंडक्टर और इंसुलेटर के अंदर डिफरेंस पता होना चाहिए। जहाँ पे इलेक्ट्रिक करंट इजीली फ्लो करता है वो क्या होता है, कंडक्टर। ठीक है, जहाँ पे इजीली करंट फ्लो कर लेता है, जिसके अंदर से फ्रीली करंट फ्लो करता है, और जहाँ पे नहीं करता है, ठीक है, जहाँ पे नहीं करता है वो उसको क्या कहेंगे अपन, इंसुलेटर। तो बहुत सिंपल सा वो है, ये एक सवाल था जो कि पूछा गया था। ओके, जैसे कि कॉपर है, ये सब में क्या होता है, इजीली फ्लो हो जाता है कॉपर में, ओके, मरकरी में, एल्यूमिनियम में। जो यहाँ पे सही आंसर होगा आपका वो वुड होगा। वुड क्या है, इंसुलेटर है। ठीक है, अगर आपको इलेक्ट्रिक शॉक लग रहा है और वुड पे अगर आप बैठे हुए हो तो क्या होगा, वो इजीली उसको ऑब्जर्व कर लेगा और पास ऑन नहीं होने देगा। देखते हैं next question, bubbles of air rise up through liquid due to. तो bubble of air rise up through liquid, तो जो बबल ऑफ एयर है जो कि राइज होते हैं लिक्विड में, वो किस वजह से होते हैं, बुलबुले जो होते हैं वो किस वजह से होते हैं, ये आपका सवाल था। ठीक है, और उसका जो सही आंसर था वो था विस्कोसिटी एंड बायोन्सी। अब ये विस्कोसिटी एंड बायोन्सी क्या होता है, बायोन्सी तो वो फोर्स होता है जिसको अपन अपथ्रस्ट भी कहते हैं। ठीक है, जो कि नीचे से लगता है हमेशा पानी के। जैसे कि अगर आप किसी भी टब के अंदर ऊपर से कुछ भी चीज़ नीचे प्रेस करने की कोशिश करेंगे तो उतना एक फोर्स नीचे से भी लगेगा जो कि उसको रेसिस्ट कर रहा होगा, उसी फोर्स को अपन बायोन्सी कहते हैं। विस्कोसिटी क्या है, जो रेसिस्टेंस है उसको अपन जो जो क्वांटिटी है, ठीक है, जो जिससे फ्लूइड के अंदर इंटरनल फ्रिक्शन हो रहा है, जिसको अपन फोर्स पर यूनिट एरिया से मेजर करते हैं, वो क्या है, विस्कोसिटी है। ठीक है, तो ये बेसिक बेसिक से टर्म्स है जो कि आपको याद करना है। तो वापस से मैं आपको विस्कोसिटी एक्सप्लेन कर देता हूँ। एक क्वांटिटी होती है जो कि एक्सप्रेस करती है मैग्नीट्यूड इंटरनल फ्रिक्शन का जो कि फ्लूइड के अंदर होता है, जिसको अपन फोर्स पर यूनिट एरिया के अकॉर्डिंगली मेजर करते हैं। ओके, तो यहाँ पे जो आपका आंसर था वो सेकंड था। इसी की वजह से क्या होता है, bubble of air rise up होते हैं। जियोलाइट इज, तो जियोलाइट क्या है, ये आपका सवाल था। ठीक है, जियोलाइट देखिए एक माइक्रोपोरस एल्यूमिनोसिलिकेट मिनरल्स होते हैं जो कि ऑब्जर्वेंट होते हैं और साथ में कैटलिस्ट भी होते हैं। ठीक है, ऑब्जर्वेंट्स होते हैं और साथ में कैटलिस्ट भी होते हैं।
ये दोनों चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। ऑब्जर्व करने के काम में भी आएंगे और कैटलिस्ट किसी भी चीज़ को बढ़ाने के काम में आएंगे। ओरिजिनली जो इसको टर्म को कॉइन किया गया था ना 1756 में किया गया था, एक स्वीडिश मिनरलॉजिस्ट थे एलेक्स फेडरिक। तो कई बार पेपर में ये भी पूछा गया है, प्रीवियस ईयर के और पेपर देखेंगे तो आप, ओके, कि एलेक्स फेडरिक किस चीज़ से बिलोंग है, जियोलाइट के फाउंडर कौन थे, तो एलेक्स फेडरिक थे। ओके, तो उन्होंने देखा था कि जब, अ, जो स्टीम निकल वाटर में से तो वो रैपिडली कोई मिनरल है जो कि उसको ऑब्जर्व कर रहा है, तो उसी का नाम उन्होंने जियोलाइट दिया। ठीक है, तो यहाँ पे जो आपका आंसर है वो क्या है, aluminium silicate, hydrated sodium aluminium silicate होता है जो कि आपका आंसर है। Next question, the boiling point of liquid varies as. तो ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट और सही क्वेश्चन था, बहुत अच्छा क्वेश्चन था कि बॉइलिंग पॉइंट के बारे में पूछा गया लिक्विड के। तो सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स, बॉइलिंग होती क्या है, जब भी वेपर प्रेशर, बॉइलिंग कब होती है, जब भी वेपर प्रेशर इक्वल हो जाएगा किसके, सराउंडिंग प्रेशर के, यानी कि वेपर प्रेशर किसका, लिक्विड का। अभी वेपर प्रेशर क्या होता है, जिस प्रेशर से गैसेस बाउंड है उस लिक्विड के अंदर, क्योंकि गैसेस होती है लिक्विड के अंदर, ठीक है, तो जिस प्रेशर से गैसेस बाउंड है उसको अपन वेपर प्रेशर कहेंगे। और जब किसी भी वेपर प्रेशर का लिक्विड का सराउंडिंग जो आपका प्रेशर है, यानी कि जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है उसके इक्विवेलेंट हो जाएगा, तब क्या हो जाएंगे, अपन कहेंगे कि पानी उबल रहा है। उस टाइम पे क्या होगा, जो गैसेस होगी वो बाहर निकलने लगेगी पानी में से, और उसी को अपन बोलते हैं जब वाटर स्टार्ट्स बॉइलिंग, सिंपल सी बात बोलते हैं, ठीक है। और जैसे जैसे एटमो-, जितना एटमॉस्फेरिक प्रेशर होगा उसी के अकॉर्डिंगली वो बॉयल करेगा। तो यहाँ पे जो आपका आंसर होगा वो तो प्रेशर के वेरिएशन से होगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल वाटर का अभी बॉइलिंग पॉइंट आपके घर पे कितना है, 100 डिग्री सेल्सियस, क्योंकि आप अभी प्लेन एरिया में हो। अगर कल को आप पानी के अंदर चले जाओगे तो सिंपल सी बात है, एटमॉस्फेरिक, एटमॉस्फेयर का प्रेशर भी इंक्रीज हो जाएगा, ओके, और इंक्रीज हो जाएगा तो आपका बॉइलिंग पॉइंट भी इंक्रीज हो जाएगा। लेकिन अगर कल को आप माउंट एवरेस्ट पे जाके, अगर आप पानी को माउंट एवरेस्ट के ऊपर एटमॉस्फेरिक प्रेशर बहुत कम होगा तो आपका बॉइलिंग पॉइंट भी क्या होगा, कम हो जाएगा, यानी कि वहाँ पे नियर बाय 72 डिग्री सेल्सियस के ऊपर ही आपका पानी उबल जाएगा। तो कुल मिला के प्रेशर के साथ वेरी करेगा बॉइलिंग पॉइंट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the largest source of pollution in the world is. तो दुनिया में लार्जेस्ट सोर्स क्या है पॉल्यूशन का? ओके, देखिए यहाँ पे herbicide, insecticide, automobile, sewage, garbage, industrial effluents, कई सारे ऑप्शंस हैं, जिसमें से सबसे आसान और सबसे अच्छा ऑप्शन था सीवेज और गार्बेज। कूड़ा और कचरा, पूरा का पूरा कूड़ा और कचरा लैंड पे जाएगा तो सॉइल पॉल्यूशन करेगा, ओशन में जाएगा तो वाटर पॉल्यूशन करेगा, उसको आप जलाओगे तो एयर पॉल्यूशन करेगा। तो सबसे मेजर सोर्स यही है, ठीक है। और सीवेज जो होता है, वेस्ट वाटर जितना भी होता है, इंडस्ट्रियल वेस्ट निकलता है, ह्यूमन वेस्ट होता है, रन ऑफ होता है रेन वाटर का, ये सभी फाइनली कहाँ जाता है, पहले सीवेज ट्रीटमेंट में जाता है, उसके बाद में अपन उसको ओशन में वहाँ पे डंप कर देते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है और सबसे अच्छा बड़ा सोर्स यही है। एक चीज़ और यहाँ पे मैं आपको बताना भूल गया कि यहाँ पे कई बार पूछ लेते हैं डिफरेंस बिटवीन भी, कि रबिश के अंदर क्या होता है, ठीक है, लिटर के अंदर क्या होता है, गार्बेज के अंदर क्या होता है। तो रबिश क्या होता है, जो भी आप फ्लो थ्रो करते हो कुछ भी, या अगर थ्रो करते हो, ये अपने आप में बहुत ब्रॉड टर्म है, ठीक है। तो जो भी आप थ्रो करते हो वो रबिश कहलाता है। लिटर क्या होता है, जो पॉलीथीन वेस्ट होते हैं उसको अपन कहते हैं, जो प्लास्टिक बैग पैकिंग होती है, कैंस होते हैं, उसको अपन कहते हैं। वैसे गार्बेज क्या है, जो किचन का वेस्ट होगा, फूड का वेस्ट होगा, उसको अपन कहेंगे। और वैसे एक थ्रैश भी एक वर्ड होता है जो कि ड्राई वेस्ट होता है, ओके। और यहाँ पे मैंने एक और क्वेश्चन प्रीवियस ईयर पूछा गया था, लिटरेसी रेट पूछी गई थी, तो आपको देखिए फर्स्ट सबसे ज़्यादा लिटरेसी रेट तो सभी को पता है, बहुत प्रीटी ऑब्वियस क्वेश्चन है इस, और लेकिन सेकंड पता होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। ऐसे और भी जगह है जहाँ पे अच्छी लिटरेसी रेट है, जैसे कि मिजोरम, ओके। मिजोरम की अगर 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग देखा जाए तो 91 परसेंट, पॉइंट फाइव एट परसेंट थी मिजोरम की, ओके, या इसके नियर अबाउट इतना ही कुछ समवेयर सिमिलर थी। तो मैं जैसे कि अपन अपन डेली के जो जीके क्लास करते हैं उसमें अपन ये चीज़ों पे फोकस भी करते हैं कि फर्स्ट चीज़ जो कि बहुत कॉमन है वो तो सभी को पता है, उसके अलावा जो बाकी थोड़े इंटरनल चीज़ें हैं उसके बारे में भी पता करने की कोशिश करते हैं। इसीलिए डेली के जीके वीडियोस देखना ना भूलें, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। और यहाँ पे जो आपका आंसर था वो मिजोरम था, क्योंकि मिजोरम की 91 परसेंट फाइव एट परसेंट थी, जो कि लिटरेट का स्टेट है काफ़ी। उसके बाद में महाराष्ट्र की भी कोई ज़्यादा नहीं है, 82 के आसपास है समवेयर, ओके। पंजाब की 75 के आसपास है, वैसे उड़ीसा की 72 के आसपास है, तो इसी कुछ आसपास था। और यहाँ पे जो आपका आंसर था वो मिजोरम था। The minimum number of members that must be present to hold the meeting of the Lok Sabha is. तो देखिए ये क्वेश्चन अपन ने कल ही पॉलिटी पढ़ी थी और कल ही अपन ने इसके अंदर कवर अप किया था। तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो अपने डेली के जीके वीडियोस में से आपको देखने को मिलेंगे। कल ही मैंने आपसे पूछा था कि कोरम कितनी चाहिए होती है मिनिमम, ओके, कोई भी चीज़ को आ, मीटिंग को करने के लिए पार्लियामेंट के अंदर, ठीक है। तो कल ही अपन ने इसके ऊपर बात करी थी और जो इसका आंसर था वन टेंथ। तो यहाँ पे भी आपका आंसर क्या है, one tenth of the total membership, जो टोटल मेंबरशिप होगी उसका वन टेंथ होगा आंसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Indian population growth is characterised by, तो भारत में जनसंख्या वृद्धि की क्या विशेषता है? तो देखिए भारत में जनसंख्या जो बढ़ी है, ओके, वो 1951 से 71 के बीच में तो बहुत ज़्यादा बढ़ी है। ग्राफ देखेंगे आप तो ऐसे ऐसे बढ़ती बढ़ती ऐसे ऐसे बढ़ी है, उसके बाद में वापस से अपन ने थोड़ा सा कंट्रोल करने की कोशिश करी है। तो देखिए इंडिया में क्या हुआ, जो बर्थ रेट है वो तो बढ़ती गई और जो हॉस्पिटल्स हैं, जो बाकी चीज़ें हैं वो भी अपन ने इंक्रीज़ करते गए, तो जो अपनी डेथ रेट है वो कम होती गई। ऑब्वियस है हर कंट्री के अंदर डेथ रेट कम ही होनी चाहिए, क्योंकि अगर डेथ रेट ज़्यादा है तो उसका मतलब है आप वहाँ पे हॉस्पिटल बहुत कम है, वहाँ पे डॉक्टर्स बहुत कम है। तो इंडिया ने इस चीज़ के ऊपर फोकस किया, जहाँ जगह जगह गाँव गाँव के हर जगह पे हॉस्पिटल खोले, वहाँ पे मेडिकल सुविधाएं प्रोवाइड करी, तो डेथ रेट है वो तो कम हो गई, लेकिन बर्थ रेट बढ़ती गई। तो कुल मिला के पॉपुलेशन बढ़ेगी अगर आपकी डेथ रेट कम होगी और बर्थ रेट बढ़ेगी तो, इसीलिए आपका यहाँ पे आंसर क्या होगा, सी होगा। Next question, what will you call a system of taxation under which the poor section are taxed at higher rates than the richer section? तो अपन उसको क्या कहेंगे सिस्टम को जहाँ पे जो रिचर सेक्शन है, ठीक है, उनसे तो कम लिया जा, जा रहा है टैक्स, यानी कि जो रिच लोग हैं उनसे तो टैक्स कम है और जो पुअर लोग हैं उनसे टैक्स ज़्यादा ले रहे हैं, तो ऐसे सिस्टम को क्या कहेंगे? देखिए दो तरीके के टैक्सेस आपको ध्यान रखने पड़ते हैं, एक तो प्रोग्रेसिव और एक रिग्रेसिव। प्रोग्रेसिव यानी कि जैसे आपकी इनकम उसके अकॉर्डिंगली आपको टैक्स पे करना पड़ेगा, ठीक है। और रिग्रेशन के अंदर क्या होता है, उल्टा होता है, जिसकी ज़्यादा इनकम है वो टैक्स कम पे करेगा और जिसकी इनकम कम है वो टैक्स ज़्यादा पे करेगा। तो यानी कि आपका आंसर क्या होगा, सी आपका आंसर होगा। Next question, the most important function of an interest group is to. तो देखिए हितबंध ग्रुप, सबसे पहले इंटरेस्ट ग्रुप क्या होता है, हितबंध, जिसका अपने आप में हित होता है और एक वो ग्रुप होता है, उसको अपन कहेंगे। इस क्वेश्चन को आप आरएसएस से रिलेट कर सकते हैं और ये एनडीए गवर्नमेंट की प्रॉब्लम है, ठीक है। जैसे एक आरएसएस एक इंटरेस्ट ग्रुप है जिसने सपोर्ट दिया एनडीए गवर्नमेंट को, अब वो क्या चाहती है, उसका मोस्ट इंपॉर्टेंट फंक्शन क्या है, गवर्नमेंट की पॉलिसीज को अल्टर करना और अपनी पसंद के मुताबिक उसको बदलना, क्योंकि वो गवर्नमेंट फॉर्म नहीं कर सकती, ना ही करना चाहती है। पब्लिक ओपिनियन उसके पास ऑलरेडी है, इलेक्शन उसका लड़ने की जरूरत नहीं क्योंकि वो एक ऐसी बड़ी पार्टी को सपोर्ट ऑलरेडी कर रही है। तो वो क्या चाहती है, जो गवर्नमेंट की पॉलिसीज है उसके फेवर के अंदर हो, जैसे कि अयोध्या मंदिर, ठीक है। तो ये आपका आंसर होगा, काफ़ी ईजी क्वेश्चन था। इसमें से आपको पेयरिंग थी जो कि करेक्टली पेयर नहीं है, वो आपको पिक करना था। देखिए शिवाजी अफजल गुरु आप सभी को पता है एक ही चीज़ है, यानी कि एक ही टाइम पे थे। बैटल भी हुई थी, बैटल ऑफ प्रतापगढ़। शिवाजी को पता था कि वो डायरेक्टली अफजल खान की बड़ी सेना से नहीं लड़ सकते हैं, उसने बैटल ऑफ प्रतापगढ़ लड़ी, वहाँ इन्वाइट किया ऐसे एरिया में, ऐसे एरिया में जहाँ पे चारों तरफ फॉरेस्ट था, ओके, और वहाँ पे उन्होंने काफ़ी अच्छी स्ट्रैटेजी बना रखी थी फॉरेस्ट में लड़ने की, इसीलिए शिवाजी ने बेटर स्ट्रैटेजी से अफजल खान को की सेना को हराया पहले तो, और अफजल खान को भी वहाँ पे उन्होंने मारा था, ठीक है, वन ऑन वन के अंदर। तो देखिए ये तो आपका ऑप्शन सही था वैसे भी, ठीक है, ये भी सही है, ये भी सही है। यहाँ पे जो आपका आंसर है वो है बाबर और बैरम खान, ठीक है। बाबर बैरम खान किसके साथ, अकबर के साथ में रिलेट होते हैं, बाबर के साथ में नहीं होते हैं। बैरम खान कौन थे, कमांडर थे, बाद में कमांडर इन चीफ बनाए गए मुगल सेना के, ठीक है। हुमायूं और अकबर इनके टाइम के ऊपर थे ये, हुमायूं और अकबर के टाइम पे कौन, बैरम खान, ठीक है। गार्जियन थे, चीफ मेंटर थे, एडवाइजर थे, टीचर थे, हुमायूं के सबसे ट्रस्टेड बंदे थे और बाद में अकबर को इन्होंने ही ट्रेन किया था। और इनको एक और नाम दिया गया था हुमायूं के द्वारा, खान ए खानन। ये नाम इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछ सकते हैं अगले वाले पेपर में। Next question, which one of the following desert is rich in gold reserve. तो गोल्ड रिजर्व में कौन सा डेजर्ट रिच है ये आपसे पूछा गया था। यहाँ पे अरेबियन, थार, मंगोलियन, यहाँ पे आपका आंसर था अटाकामा। कहाँ पर है, साउथ अमेरिका के अंदर है, ओके। 1000 किलोमीटर कवर कर रहा है, कहाँ पे, पैसिफिक कोस्ट के, जो कि कहाँ पर है, वेस्ट में है। किसके वेस्ट में, एंडीज माउंटेन के, वेस्ट ऑफ एंडीज माउंटेन। कहाँ पे है? साउथ अमेरिका के अंदर है, ठीक है, अटाकामा डेजर्ट। और यहाँ पे क्या है, बहुत ज़्यादा बड़ा गोल्ड रिजर्व है, बहुत ही रिच है ये जगह। किसके लिए? गोल्ड के लिए। सिर्फ गोल्ड के लिए नहीं friends, in fact copper, silver, okay, और भी कई सारी चीज़ें हैं जिसके लिए काफ़ी फेमस है। आयरन है, नॉन मेटेलिक मिनरल्स है, बोरोन, सोडियम, पोटेशियम, इसके लिए भी ये बहुत फेमस है। नेक्स्ट पूछा गया था lacrimal glands are situated in the, तो लैक्रिमल ग्लैंड्स के बारे में पूछा गया था, बहुत ही ईजी सवाल था, ओके, यानी कि आंसू, यानी कि जो आंसू आते हैं अपने वो इन्हीं ग्लैंड से आते हैं, ठीक है, यानी कि आपका आंसर होगा आई ऑर्बिट। ओके, ये कैसे होते हैं? पेड़ होते हैं, अलमंड शेप के होते हैं, जो अलमंड होता है अपना बादाम, उसके शेप के होते हैं। एक्सोक्राइन ग्लैंड है, ठीक है, ये हर एक आई के अंदर होते हैं, जो अपर पार्ट्स होता है, अपर पार्ट होता है वहाँ पे होते हैं, upper lateral region of the each orbit में होते हैं। जब इसका इन्फ्लेमेशन हो जाए यानी कि इन्फेक्टेड हो जाए तो क्या डिजीज होता है? डायक्रायो एंडरटेंटिस। इसमें क्या होता है, आंखों में जलन होना, आंखें रेड हो जाना, ठीक है, ज़्यादा आंसू आना, ये सब, ठीक है, ये सब होता है, तो जिसको अपन कहते हैं डायक्रायोडेंटिसिस। तब कब होगा? तब किसका? लैक्रिमल ग्लैंड का इन्फ्लेमेशन हो जाएगा। Next question, the most extensive use of molasses after fermentation is for producing. तो देखिए मोलासे का प्रयोग सबसे ज़्यादा करने के मतलब जो प्रोड्यूस होता है तो कहाँ पे किया जाता है, ये आपका सवाल था। तो सबसे पहले आपके लिए ये जानना जरूरी था यहाँ पे कि ये होता क्या है मोलेसेस। ओके, ये क्या होती है, एक थिक डार्क ब्राउन जूस होता है जो कि आपको उनको रॉ शुगर से मिलता है रिफाइनिंग प्रोसेस के टाइम के ऊपर। तो ये तो मोलेसेस हुआ। अब ये कहाँ पे काम में लिया जाता है, तो आपका जो आंसर था वो इथेनॉल था यहाँ पे। देखिए मिथेनॉल और इथेनॉल दोनों ही सुनने में एक जैसे लगते हैं, दोनों ही होते भी एक जैसे हैं, कलरलेस होते हैं दोनों, और दोनों को जब आप बर्न करोगे तो दोनों ही कैसा, एक बिल्कुल ही स्ट्रॉन्ग और बर्निंग ओडर और साथ में वाइट ब्राइट फ्लेम प्रोड्यूस करते हैं मिथेनॉल और इथेनॉल, ठीक है। लेकिन थोड़े से इनके जो यूजेस हैं वो थोड़े से अलग है। जैसे मिथेनॉल को अपन फ्यूल के तौर पे काम में लेते हैं रेसिंग कार्स के अंदर, क्योंकि इन्फ्लेमेशन कम करता है ये। सॉल्वेंट के तौर पे काम में लेते हैं, केमिकल्स बनाने के लिए काम में लेते हैं, ठीक है। और इथेनॉल की बात करें तो ये अल्कोहल ही होता है, वैसे ये ये अल्कोहल ही है, इथेनॉल और अल्कोहल कोई डिफरेंस नहीं है ज़्यादा, ठीक है। और अल्कोहल का फर्मेंटेशन कैसे होता है, ईस्ट के थ्रू होता है, शुगर के थ्रू होता है, या फिर स्टार्च के थ्रू होता है। तो ये भी आपसे पूछ सकते हैं अल्कोहल का फर्मेंटेशन नेक्स्ट पेपर के अंदर, ठीक है। और ये भी फ्यूल के तौर में काम में लिया जाता है, जब अपन उसको गैसोलीन यानी कि पेट्रोल के साथ में मिक्स करके यूज़ करते हैं तो उसको अपन इंजन के अंदर यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, acid rain is pollution of atmosphere by. तो एसिड रेन के बारे में पूछा गया था कि जो पॉल्यूशन होता है वो किस वजह से होता है। देखिए एसिड रेन, जब भी एसिड रेन, एसिड कब, कब कोई चीज़ कब होती है, जब ये जीरो से लेकर चौदह तक अपनी क्या है, ओके, पीएच स्केल है, सात के अंदर होता है अपना प्योर, न्यूट्रल जिसको अपन न्यूट्रल कहते हैं, सात से नीचे एसिडिक होता है और सात के ऊपर क्या होता है, बेसिक होता है, जिसको अपन अल्कलाइन भी कहते हैं। ओके, अगर सात के नीचे अगर कोई भी चीज़ आती है पीएच स्केल पे तो उसको अपन क्या कहेंगे, एसिडिक चीज़ कहेंगे। ओके, अगर किसी को एक गलत फहमी है कि जो रेनी वाटर होता है वो बहुत ही प्योर होता है, तो ये गलत फहमी है, क्योंकि जब रेन वाटर, आज से सौ साल पहले ये बात आपकी सही थी, लेकिन अब पॉल्यूशन इतना हो गया है, जब रेन वाटर आता है तो वो कार्बन डाइऑक्साइड के साथ में मिक्स होकर आता है। ओके, और क्या बनता है, कार्बोनिक एसिड। ठीक है, क्या बनाता है, कार्बोनिक एसिड बनाता है, यानी कि ऑलरेडी एसिड मिलके आता है ऊपर से। ये नॉर्मल रेनफॉल की बात कर रहा हूं मैं, जब नॉर्मल जो बारिश होती है उसकी बात कर रहा हूं मैं। इसका भी जो पीएच होता है वो नियर बाय 5.6 के आसपास होता है। ठीक है, तो ये भी प्योर नहीं होता, बस फर्क इतना है ये जो कार्बोनिक एसिड जब नीचे पहुंचता है तो वो हार्मफुल नहीं होता है बिल्कुल, ठीक है, ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल के बराबर हार्मफुल है, इसी वजह से ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, अदरवाइज ये भी प्योर नहीं होता है जो रेनफॉल होती है। तो सबसे पहले तो आपको ये इन्फॉर्मेशन ध्यान रखनी है कार्बोनिक एसिड वाली। उसके बाद में देखिए कभी भी सल्फर, ठीक है, यानी कि जो सल्फर के कंपोनेंट्स है और नाइट्रोजन के जो नाइट्रोजन ऑक्साइड है, सल्फर ऑक्साइड है, जब पानी में से जो जो मॉइस्चर है उससे जब आते वक्त अगर सल्फर या नाइट्रोजन के ऑक्साइड अगर उसमें मिल जाएंगे तो क्या हो जाएगा, एसिड रेन हो जाएगी। ठीक है, तो पहला आपका जो आंसर है वो इस क्वेश्चन का तो ये है। कुल मिला के मेरा कहने का ये मतलब है कि जैसे अगर पानी आ रहा है, अगर उसमें सी ओ टू मिल गई तो कार्बोनिक एसिड बन जाएगा, जो कि नॉर्मली होता है। अगर सल्फर, जो सल्फर ऑक्साइड है, नाइट्रोजन ऑक्साइड है, ये अगर उसके अंदर मिल गई तो क्या हो जाएगा, एसिड रेन हो जाएगी, क्योंकि ये बहुत हार्मफुल होते हैं। ठीक है, कई काफ़ी सारे डिस्ट्रक्शन है जो कि इनकी वजह से होता है, एक्वाटिक एनिमल्स को, इंफ्रास्ट्रक्चर को, प्लांट को। ओके, सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड की वजह से वाटर मॉलिक्यूल्स के साथ में ये मिल जाती है, जब नीचे आएगी तो काफ़ी नुकसान पहुंचाएगी। नाइनटीन सेवेंटीज़ के बाद में दुनिया में सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड को कंट्रोल करने के लिए भी बहुत कुछ पॉजिटिव रिजल्ट्स करे गए हैं। नाइट्रोजन ऑक्साइड तो जो लाइटनिंग स्ट्राइक है उसी से ही हो जाता है, इनफैक्ट उसी से ही बन जाता है। और जो सल्फर डाइऑक्साइड है इसका मेजर सोर्स क्या है, वॉल्केनिक इरप्शन। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पेपर में कई बार पूछते हैं, ओके, कि सल्फर डाइऑक्साइड कहाँ से निकलता है, तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है और आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the dispute over the Siachen glacier is between. तो सियाचिन ग्लेशियर के बारे में पूछा गया था, जो डिस्प्यूट है सियाचिन ग्लेशियर के वो किसके बीच में है, तो सभी को पता है इंडिया और पाकिस्तान के बीच में सियाचिन ग्लेशियर। ओके, तो देखिए फ्रेंड्स 1949 में क्या हुआ था, कराची के अंदर एक एग्रीमेंट हुआ था। ठीक है, तो कराची एग्रीमेंट 1949 में, उसके बाद में 1972 के अंदर शिमला एग्रीमेंट हुआ था। तो उसके अंदर एक्चुअली जो बाउंड्रीज थी ग्लेशियर की वो मेंशन नहीं करी गई थी कि किसके पास में जाएगी। अपन ने क्या किया था, जो सी एफ एल था, जो सीज फायर लाइन थी जो कि टर्मिनेट हो गई थी N J nine eight nine eight four two के ऊपर। ठीक है, जैसे कि ये मैप है। अब देखिए जो आपकी बात करें ये लाइन ऑफ कंट्रोल है, यहाँ तक ही N J nine eight four two. यहाँ तक ही बात करी गई थी डिमार्केशन की, क्योंकि उस टाइम पे जो ऑफिशियल्स थे उनको नहीं पता था कि जो इतना रफ टेरेन है, इतनी ज़्यादा ठंडी जगह है, इतना ज़्यादा जो अनलिविंग वाला एरिया है, इसके ऊपर कभी कोई फ्यूचर में डिस्प्यूट होगा, इसीलिए उन्होंने यहीं पे ही ख़त्म कर दी थी। ओके, तो ये इसका रीज़न था कि उस टाइम के ऊपर इसके ऊपर लेकर कोई बात नहीं करी गई थी। और एक काराकोरम रेंज के अंदर एक ग्लेशियर 76 किलोमीटर की लॉन्ग बाउंड्री है और जो कि second longest world non polar areas में से एक है। नियर बाय पौने छः हज़ार मीटर इसकी हाइट है। ओके, इसका जो लास्ट पॉइंट है वो कौन सा है? इंदिरा कॉल। इंदिरा कॉल इंडिया का सबसे नॉर्थ वाला जो पॉइंट है वो यहीं पर ही है, इंदिरा कॉल जिसको अपन कहते हैं। ओके, यहाँ के जो मेजर पासेस है फ्रेंड्स वो करंटली 1984 का जो अपन ने ऑपरेशन किया था, ऑपरेशन मेघदूत, वो अपन ने ही गेन कर लिया था वहाँ पे वो एरिया जीत कर। तो जो मेजर पासेस है यहाँ पे, जैसे कि यहाँ पे कई सारे इंपॉर्टेंट पासेस बने हुए हैं ऐसे यहाँ पे, ठीक है, शायफुट है, पांगला है, ऐसे करके तीन चार नाम है। ओके, वो सारे पासेस इंडिया के ही कंट्रोल के अंदर है, जो ऊपर वाली पोजीशंस है। तो इंडिया यहाँ पे डोमिनेट वाली जगह में, क्योंकि ऑपरेशन मेघदूत में इंडिया ने कवर अप कर लिए थे। ओके, इनके जो नाम है वो है साया ला, बिला फोर्ट ला, गायोंग ला, ये कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट नाम है पासेस के जो इंडिया के कंट्रोल में है। आपको पता होगा जो अपन जे एन के देखते हैं तो इधर वाला जो एरिया है काराकोरम रेंज, इसको अपन पीओके कहते हैं। ये आज़ाद कश्मीर वाला एरिया है जो भी पाकिस्तान के एडमिनिस्ट्रेशन में है। ये अपने कश्मीर वैली है, ये लद्दाख रेंजेस हैं। इतना वाला जो वाइट वाला एरिया है ये इंडिया के पास में है अभी एक्चुअली के अंदर, ठीक है। और ये अक्साई चीन किसके पास में है? चाइना के पास में है। तो ये एक्चुअली अपना जे एन के जिसको अपन कहते हैं जम्मू एंड कश्मीर है, और इंडिया के पास में जो व्हाइट वाला एरिया है वही है एक्चुअली के अंदर। बाकी सभी किसके पास में है? इधर वाला चाइना के पास में है, इधर वाला पाकिस्तान के पास में है, और ये वाला भी पाकिस्तान के पास में है। इसकी कैपिटल है मुजफ्फराबाद, आज़ाद कश्मीर की, ठीक है। ये लोग कहते हैं कि हम ना पाकिस्तान के ना इंडिया के हैं, लेकिन यहाँ पे जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो पाकिस्तान का है। ओके, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है जानना, इसीलिए मैंने आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करी। देखते हैं next, who wrote the famous line a thing of beauty is a joy forever. तो ये जो फेमस एक लाइन है ये किनके लिखी हुई द्वारा है? जॉन कीट्स के द्वारा लिखी हुई है। बहुत ही स्ट्रैटेजी का क्वेश्चन था जो आपसे पूछा गया था। इसके बाद में पूछा गया था first lady governor Indian state की, ठीक है, लेडी गवर्नर के बारे में पूछा गया था। और यहाँ पे काफी सारे बच्चों को कंफ्यूजन भी है सरोजिनी नायडू और सुचेता कृपलानी को लेकर। देखिए यहाँ पे जो सही आंसर था वो था सरोजिनी नायडू, जिनको अपन नाइटिंगेल ऑफ इंडिया भी कहते हैं, ठीक है। जो फर्स्ट फीमेल गवर्नर थी इंडियन स्टेट की, कहाँ की थी? यूपी की थी ये, 15 अगस्त 1947 से लेकर 1949 तक, ठीक है। और साथ में ये कौन थी? सेकंड वुमेन थी जो कि आईएनसी की प्रेसिडेंट थी, आईएनसी की, और फर्स्ट इंडियन वुमेन थी जो कि आईएनसी की प्रेसिडेंट थी। हालांकि पहली कौन थी? एनी बेसेंट थी, वुमेन प्रेसिडेंट आईएनसी की, और सेकंड बनाई गई सरोजिनी नायडू। तो कुल मिला के अगर आपसे सेकंड पूछा जाए तो सरोजिनी नायडू होगी, और अगर आपसे फर्स्ट इंडियन वुमेन पूछा जाए आईएनसी की जो प्रेसिडेंट थी वो सरोजिनी नायडू ही है। ओके, और इनकी जो बेटी थी पद्माज नायडू, वो भी बहुत फेमस नाम है क्योंकि ये लॉन्गेस्ट सर्वाइविंग गवर्नर रही है, 11 साल तक की गवर्नर रही कहाँ पे? वेस्ट बंगाल में। तो लॉन्गेस्ट सर्वाइवर कौन है? इनकी बेटी थी सुचेता कृपलानी। आपको ध्यान रखना है, ये नाम भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये पहली वुमेन सीएम थी ओके, कहाँ की थी? उत्तर प्रदेश की थी। 1963 से I guess 1967 तक ये सीएम थी यहाँ पे। और लास्ट क्वेश्चन था आपका, which one of the following is application protocol. Application protocol के बारे में पूछा गया था। यहाँ पे आपका जो सही आंसर था वो था एच डबल टी पी। ये एप्लीकेशन प्रोटोकॉल था जहाँ पे distribute collaborative hypermedia information system है। ओके, डाटा कम्युनिकेशन के लिए काम में लिया जाता है वर्ल्ड वाइड वेब के अंदर। ओके, बाकी जो चीज़ें थी वो नहीं है, जैसे कि ये तो इंटर इंटरनेट प्रोटोकॉल है, ये यूज़र प्रोटोकॉल है, ये भी ट्रांसमिशन प्रोटोकॉल है, ठीक है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे जो कि प्रीवियस ईयर पूछे गए थे और उम्मीद है इससे आपके आने वाले पेपर में आपको बहुत हेल्प मिलेगी। उम्मीद है फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। आप इसे लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, कमेंट करेंगे। जैसे जैसे पेपर आता जाएगा मैं आपसे प्रीवियस ईयर के पेपर का कंप्लीट एनालिसिस कर, आपके साथ में करते रहूँगा, ताकि आपको आने वाले पेपर में जो 20 से 30 परसेंट मार्क्स है जीके के वो आपके ना छूटे। ओके, उम्मीद है फ्रेंड्स आप इस वीडियो को लाइक करेंगे, साथ में चैनल को जरूर Subscribe करेंगे। GK24 download करिए, जीके इंप्रूव करने के लिए, वोकैब के लिए Vocab24 download करिए। So friends thank you and all the best for upcoming exam.